गुड मॉर्निंग बच्चों, technoshiksha आज आपके लिए आपकी history की class-12 का चैप्टर तीसरा लेके आया है। इस थर्ड चैप्टर में, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जिसका नया नाम इस साल बदलकर हो गया है Social histories Using the MAHABHARATA। जो पहले नाम होता था आपका Kinship Caste and Class, तो 2020-21 के इस सेशन से आपकी किताब का नाम बदल गया है। और फिर ध्यान रखिए, सिर्फ नाम बदला है, ठीक है। तो इस चैप्टर में MAHABHARATA का यूज करके आपको Social histories के बारे में पढ़ाया गया है। आइए शुरू करते हैं हम आज की क्लास, ठीक है। चैप्टर का नाम है हमारा Social histories Using the MAHABHARATA। MAHABHARATA, आप सबने इस ग्रेटेस्ट एपिक को अभी हाल फिलहाल में लॉकडाउन के दौरान आराम से देखा होगा, और इससे पहले भी काफ़ी साल पहले ये अक्सर आता रहा है। MAHABHARATA आप सब लोग इसके बारे में जानते हैं, ठीक है ना। तो आते हैं, शुरू करते हैं इस चैप्टर को। मैंने कहा इसका पुराना नाम Kinship Caste and Class. इसमें 600 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईस्वी तक का आरंभिक समाज के बारे में बताया गया है। याद है पिछला चैप्टर राजा, किसान और नगर, उसमें भी 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक की ही कहानी थी। तो इसमें और उसमें क्या फ़र्क है? मैंने कहा पिछले अध्याय में हमने 600 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक के राजनीतिक और आर्थिक इतिहास, ठीक है, पिछले वाले पार्ट में हमने क्या पढ़ा था? राजनैतिक और आर्थिक इतिहास। और इस चैप्टर में हम क्या पढ़ रहे हैं? सामाजिक इतिहास। ओके, इस अध्याय में हम वर्ग, जाति, संबंध और लिंग, इनके साथ सामाजिक इतिहास के मुद्दों पर चर्चा करेंगे। इन सब के साथ में हम सामाजिक इतिहास के मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। इसमें हम क्लास, कास्ट, Kinship और जेंडर्स, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। आते हैं, शुरू करते हैं चैप्टर। तो अब चैप्टर है MAHABHARATA। MAHABHARATA MAHABHARATA is one of the most prosperous epic of the subcontinent. कहता है सबकॉन्टिनेंट के सबसे समृद्ध ग्रंथों में से एक है हमारा MAHABHARATA। MAHABHARATA अ कोलासल एपिक, ये एक विशाल महाकाव्य है, बहुत बड़ा, आपको पता है, ठीक है। इस ग्रंथ की रचना 1000 साल तक होती रही, 1000 साल तक लिखा जाता रहा। ऐसा नहीं कि इसे एक दिन में लिख दिया गया, 1000 साल तक लिखा गया, यानी कि एक आदमी के द्वारा नहीं, कई व्यक्तियों के द्वारा ये लिखा गया है, ठीक है। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। कहता है लगभग 500 ईसा पूर्व से, 500 ईसा पूर्व से इसे लिखना शुरू किया गया और 1000 साल तक इसको लिखता, लिखा जाता रहा।
कहता है MAHABHARATA का जो पुराना नाम है वो है जय संहिता। क्या नाम है इसका प्राचीन? Jai Samhita। The main story is a depiction of battle between two families, Kauravas and Pandavas. ये मुख्य कथा जो है दो परिवारों के बीच हुए युद्ध का चित्रण है। कौन से दो परिवार थे वो? कौरव और पांडव। ठीक है, कहते हैं some text of this epics set the norms of social behaviour which are followed by the main characters. इस ग्रंथ के कुछ भाग सामाजिक आचार व्यवहार के मानदंड तय करते हैं जिनका पालन इस ग्रंथ के मुख्य पात्र करते हैं। इस किताब के सहारे आपको उस समय का सामाजिक आचार व्यवहार सब दिखाया गया है, बताया गया है, समझाया गया है। इस किताब के जरिए हमने पता लगाने का प्रयास किया है उस समय के लोग का सामाजिक जीवन किस तरह का रहा होगा। ठीक है, तो ये आपको MAHABHARATA का एक चित्र दिखाई दे रहा है। तो मैंने कहा था दो जो भाई थे कौरव और पांडव, उनके बीच का ये युद्ध। चलिए आगे देखते हैं। These types of text make it very easy to write the history of that period. कहता है इस प्रकार के ग्रंथों से उस काल के इतिहास की रचना करना काफी सरल हो जाता है। But each text and inscription was written from the perspective of specific social categories. पर कोई भी जो टेक्स्ट या इंस्क्रिप्शंस लिखा जाता है वो किसी एक विशेष समुदाय के दृष्टिकोण से लिखा जाता है। कोई भी ग्रंथ लिखा जा रहा है उसका कोई एक दृष्टिकोण जो किसी के फेवर में लिखा जा रहा है। अब उसमें कुछ बढ़ा चढ़ा कर लिखा गया है या किसी तरह लिखा गया है, ठीक है, हमने पिछले पार्ट में भी पढ़ा था, हमें स्रोतों का अध्ययन करते हुए, विलेखों का अध्ययन करते हुए चीज़ों का ध्यान रखा जाता है कि किस के लिए वो लिखा गया है और किसके द्वारा वो लिखा गया है। तो कहता है यदि इन ग्रंथों का प्रयोग सावधानी से करें तो समाज में प्रचलित आचार व्यवहार और रिवाजों का इतिहास लिखा जा सकता है। पर मैंने कहा अगर हम सावधानी से करें तो, क्योंकि समुदाय विशेष के दृष्टिकोण से भी लिखा जाता है। ठीक है, तो इसका जो पहला टॉपिक है इस किताब के अंदर वो है the critical edition of the MAHABHARATA, MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण। ठीक है, इसका समालोचनात्मक कहता है the critical edition of the MAHABHARATA in 1919 under the leadership of Indian Sanskritist V S Sukthankar. MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण 1919 ईस्वी में संस्कृत विद्वान वी एस सुकथंकर के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? वी एस सुकथंकर के नेतृत्व में। कब? 1919 ईस्वी में। कौन थे ये? संस्कृत के विद्वान। ठीक है, तो मैं आपको एक और बात बताना चाहूंगा। इस किताब में लास्ट में मैंने, इस चैप्टर के लास्ट में, आज की क्लास के लास्ट में मैंने आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रखे हैं आपके लिए। ठीक है, तो उनके आंसर्स आप करके दिखाइएगा।
ओके, आप अगर इस वीडियो को अच्छी तरह सुनेंगे तो सबके आंसर आप इजीली कर पाएंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आपके पेपर में आने हैं। ओके, इस चैप्टर को आप पढ़ेंगे तो आप सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के आंसर देने में वैसे ही बड़े ही इजीली दे पाएंगे। उनको भी मैं आगे वीडियो में बनाऊंगा सब्जेक्टिव क्वेश्चंस, पर अभी मैंने इस, इसके लास्ट में आपके लिए कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस रखे हुए हैं जिन्हें आप लास्ट तक वीडियो देखें और फिर उनको सॉल्व करें और कमेंट्स में आप आंसर बता सकते हैं। ठीक है, कहता है, मैंने कहा MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण 1919 में किसने, एक संस्कृत विद्वान थे, क्या, क्या नाम था उनका, V S Sukthankar. Manuscripts of MAHABHARATA written in different parts of the country were gathered. Manuscripts किसे कहते हैं? मैन्युस्क्रिप्ट्स, पांडुलिपि। ठीक है, अभी बताते हैं। कहता देश में अलग-अलग भागों में लिखी MAHABHARATA की पांडुलिपियों को इकट्ठा किया गया। जो पूरे देश में MAHABHARATA अलग-अलग जगह पे लिखी गई थी उन सब की पांडुलिपियों को इकट्ठा किया गया। पांडुलिपि, देखिए मैन्युस्क्रिप्ट्स किसे कहते हैं? मैन्युस्क्रिप्ट्स उस दस्तावेज को कहते हैं जो एक व्यक्ति या अनेक व्यक्तियों द्वारा हाथ से लिखा गया हो। ठीक है, हाथ से लिखी हुई स्क्रिप्ट। कहता है जैसे हस्तलिखित पत्र, हाथ से लिखा हुआ पत्र, या किसी अन्य विधि से मुद्रित किया हुआ, किसी दूसरे दस्तावेज से नकल करके, नकल तैयार करके सामग्री को पांडुलिपि नहीं कहते। जैसे ये पिक खींची हमने तो इसको हम पांडुलिपि नहीं कहेंगे, ये पांडुलिपि का चित्र हो गया। तो पांडुलिपि उसकी ओरिजिनल कॉपी, ओके, जो किसी एक व्यक्ति या अनेक व्यक्तियों द्वारा लिखा जाए। ये सब आपके सामने ताम्र जो मैन्युस्क्रिप्ट्स के एग्जाम्पल्स हैं। कहता है उन श्लोकों को चुना गया। मैंने कहा सारे देशों से हमने इकट्ठी करी पांडुलिपियां। ठीक है, कहा था ना मैंने MAHABHARATA की पांडुलिपियां देश के अलग-अलग भागों में से इकट्ठा किया और फिर क्या किया, कहता है और उसमें से किन श्लोक्स को चुना गया जो लगभग सभी पांडुलिपियों में समान थे। हमने क्या कहा, उनमें बहुत सारे श्लोक्स थे सब में, तो जो सब में कॉमन श्लोक्स थे वो हमने ले लिए। Those verses were selected which were the common in almost all the manuscripts and published these in several volumes running into over 13,000 pages. It took 47 years for the team of scholars to do this, to do this work. कहता है उन श्लोकों को चुना जो सभी में समान थे और इनका प्रकाशन 13,000 पेजों में फैले अनेक ग्रंथ, ग्रंथ खंडों में किया। इस कार्य में विद्वानों के दल को कितना समय लगा? 47 इयर्स, 47 साल लगे इन 13,000 पेजों में इसको प्रकाशित करने में। ठीक है, 47 साल लगे, क्योंकि देश में कश्मीर से कन्याकुमारी, नेपाल, तमिलनाडु, सारी जगह अलग-अलग तरह की MAHABHARATA प्रचलित थी। उन सब महाभारतों में से जो जो कॉमन था सबसे लिया गया और ये नया इसका एडिशन तैयार किया गया।
इस पूरी प्रक्रिया में दो बातें विशेष रूप से उभर कर आई। पहली क्या, संस्कृत के कई पाठों के अनेक अंशों में समानता थी। ठीक है, यह इस बात से स्पष्ट है कि उत्तर में कश्मीर और नेपाल से लेकर दक्षिण में केरल और तमिलनाडु तक की पांडुलिपियों में काफी कुछ सिमिलरिटीज थी। और दूसरी बात यह कहता है, कुछ शताब्दियों के दौरान हुए MAHABHARATA के प्रेषण में अनेक क्षेत्रीय प्रभेद भी उभर कर सामने आए। क्षेत्रीय, ठीक है, क्षेत्रीय प्रभेद, क्षेत्रीय प्रभेद मतलब क्षेत्र के आधार पर कुछ इनमें डिफरेंसेस आए। मैंने कहा काफी समय तक लिखी गई, 1000 साल तक लिखी गई थी, बताया था ना। तो कहता है इसके आधार पर कुछ क्षेत्रीय प्रभेद उभर कर आए, क्योंकि शताब्दियों के दौरान कई सारे चेंजेस आते हैं। तो these variation are reflective of the complex process that shaped early and later social histories through dialogues between almost traditions and resilient local ideas and practices. यह प्रभेद उन गूढ़ प्रक्रियाओं का द्योतक है। ये जो प्रभेद आए क्यों, जिन्होंने प्रभावशाली परंपराओं और लचीले स्थानीय विचार और आचरण के बीच संवाद कायम करके सामाजिक इतिहासों का रूप दिया था। ठीक है, सामाजिक इतिहास को जो रूप दिया, कहता है ये इसका द्योतक है जो गूढ़ प्रक्रियाओं में जो वहां पे प्रभेद उभर कर आए। दूसरा टॉपिक इसमें समालोचनात्मकता के बाद आता है Kinship एंड मैरिज, बंधुता एवं विवाह। ठीक है, अनेक नियम और व्यवहार की विभिन्नता। अब बंधुता और विवाह के बारे में हम पढ़ते हैं। इसमें जो हमारे पांच टॉपिक्स हैं, सबसे पहला है finding out about the families, दूसरा है द आइडियल ऑफ पैट्रिलिनी, तीसरा है रूल्स ऑफ मैरिज, और फिर इसमें आता है द गोत्रा ऑफ वीमेन, और क्या माताएं महत्वपूर्ण थी, वह मदर्स इंपॉर्टेंट। आइए शुरू करते हैं परिवार। परिवार यानी फैमिली या कुल, किसे कहते हैं परिवार या फैमिली? कहता है family relationships are considered natural and based on blood. पारिवारिक रिश्ते नैसर्गिक और रक्त संबंध माने जाते हैं, ब्लड रिलेटेड, रक्त संबंध, संबंध मतलब जुड़े हुए। ठीक है, परिवार या कुल। कहता है Sanskrit text use the term kula to designate families and caste for the large network of kinfolk. Sanskrit ग्रंथों में कुल शब्द का प्रयोग परिवार के लिए और जाति का बांधवों के बड़े समूह के लिए होता है। परिवार के लिए है कुल और जाति किसके लिए है? बांधवों का बड़ा समूह। ठीक है, किनफॉल्क मतलब जाति बांधवों का एक बड़ा समूह, ग्रुप। ठीक है, बंधु बांधव। The term vansa is used for lineage. कुल के पूर्वज इकट्ठे एक ही वंश के माने जाते हैं जो, ठीक है, एक के पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी जो चलता है उसके लिए वंश कहता है।
कहता है एक ही परिवार के लोग भोजन और दूसरे संसाधनों को आपस में बांटकर प्रयोग करते थे। जो एक फैमिली के लोग हैं वो संसाधनों को आपस में बांटकर यूज कर रहे हैं, आपस में मिलकर। पहले जॉइंट फैमिली ही ज़्यादा होती थी। आपने देखा कौरव सौ भाई, एक उनकी बहन भी, ठीक है, दुशाला बहन का नाम था ना, और सौ भाई, और उसके बाद भी सारे लोग साथ रहते थे। तो पहले जॉइंट फैमिली ही देखी जाती थी। कहता है संसाधनों को बांटते थे आपस में और भोजन का आपस में एक साथ मिलकर के, एक साथ मिलकर रहते थे, एक साथ अनुष्ठान करते थे। अनुष्ठान मतलब रिचुअल्स, अपने जो भी आप रिचुअल्स कर रहे हो। Not all families are the same, सभी फैमिलीज एक जैसी नहीं थी। कुछ समाज में भाई बहन जैसे कि कजन्स में खून का रिश्ता माना जाता है और कुछ में नहीं। कहता परिवार एक बड़े समूह का हिस्सा होता है जिसे हम संबंधी कहते हैं। तकनीकी भाषा में ही संबंधियों को जाति समूह कहा जाता है। एक ही जाति यानी किन फॉल्क उसी के लिए यूज कर रहा है। टेक्निकल फॉर्म is किन फॉल्क। इतिहासकारों को उच्च वर्ग के परिवारों के बारे में जानकारी आसानी से मिल जाती है। जो आपके एलिट्स फैमिली है, एलिट के बारे में तो आपको नॉलेज मिल जाती है, कहीं भी अभिलेखों में, सब चीज़ों में, ग्रंथों में उन्हीं की कहानियाँ लिखी होती है, पर आम जनमानस के बारे में इजीली हमें कोई भी जानकारी नहीं मिल पाती है। ठीक है, आज भी आप देखें, आपको अगर पता लगाना है नरेंद्र मोदी, आप गूगल में टाइप करेंगे नरेंद्र मोदी और आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। पर आपके बगल में जो छंगू चाय वाला है उसके बारे में अगर आपको जानना है, आप डालो गूगल में, नहीं आएगा ना। तो मैंने कहा उसी, उस समय भी जो एलिट फैमिली, जो उच्च कुलीन वर्ग के लोग हैं, उनके बारे में तो जानकारी इजीली मिल जाती है, पर जो आम जनमानस है उसके बारे में जानकारी आसानी से नहीं मिल पाती है। अब इसमें आते हैं द आइडियल ऑफ पैट्रिलिनी, पितृवंशिक व्यवस्था के आदर्श। पितृवंशिकता क्या है? पितृवंशिकता कहता है patrilineal means tracing descent from father to son, grandson and so on. पितृवंशिकता का अर्थ है वह वंश परंपरा जो पुत्र फिर पौत्र परपौत्र आदि से चलती है। ठीक है, कैसे जा रही है? पिता से पुत्र में, पुत्र से उसके पुत्र में, इस तरह ये परंपरा चली आ रही है। इसे कहते हैं पितृवंशिकता। मातृवंशिकता शब्द का इस्तेमाल हम तब करते हैं जहां वंश परंपरा मां से जुड़ी होती है, मां उसकी पुत्री फिर उसकी पुत्री। ठीक है, तो पितृवंशिकता में मैंने कहा पिता पुत्र पुत्र इस तरह चलेगा, और मातृवंशिकता में माता उसकी पुत्री फिर उसकी पुत्री। MAHABHARATA, the story of changes in kinship, Mahabharata बंधुता के रिश्तों में परिवर्तन की कहानी। ठीक है, कैसे रिश्तों में परिवर्तन आ रहा है, कैसे भाई भाई आपस में लड़ रहे हैं। ठीक है, कहता है patrilineal had existed prior to the composition of the epic. पितृवंशिकता हमारे देश में पहले से मौजूद थी। MAHABHARATA ने पितृवंशिकता को बस ज़्यादा सुदृढ़ किया और ज़्यादा मजबूत किया MAHABHARATA ने। MAHABHARATA भूमि और शक्ति पर एक विवाद का वर्णन करती है, यानी describes a dispute over land and power. क्या था MAHABHARATA? सत्ता के लिए युद्ध, पावर और लैंड, इसी के लिए तो युद्ध था MAHABHARATA. MAHABHARATA में क्या था? एक कुरुवंश था। कुरुवंश के दो थे, कौरव और पांडव। दोनों किससे संबंधित थे? कुरुवंश से। ये आपको दिल्ली के आसपास का जो क्षेत्र था, देखिए इंद्रप्रस्थ, मथुरा, हस्तिनापुर, ठीक है, कुरु ये साम्राज्य, यही का आसपास का एरिया था कुरु। ये था हमारा कुरु। ओके, हस्तिनापुर आप जानते हैं आज भी आपके सब दिल्ली के आसपास का एरिया है, दिल्ली मेरठ। कहता है it was the Kauravas and Pandavas who belong to the single running family that of the Kurus. Kaurava और पांडव थे जो कुरुवंश से संबंधित थे। The conflict ended in a battle in which the Pandavas emerged victorious. संघर्ष एक लड़ाई में समाप्त हुआ जिसमें विजयी हुए पांडव। कहता है उसके बाद पितृसत्ता उत्तराधिकार घोषित किया गया कि अब पितृसत्ता चलता चलेगा। ठीक है, यही तो था जब एक व्यक्ति, क्योंकि वो असमर्थ था, क्योंकि धृतराष्ट्र जो थे अंधे थे, तो जिसकी वजह से उनके छोटे भाई को बना दिया गया था राजा, जबकि बड़ा पुत्र राजा बनता था, पर जब बड़ा भाई अयोग्य था तो छोटे भाई को राजा बना दिया गया। और उसके बाद जब पांडु की डेथ हुई, अब उनका बालक छोटा था तो राजा बना दिया गया फिर वापस धृतराष्ट्र को। और अब धृतराष्ट्र का बेटा था दुर्योधन और पांडु के बेड़ा बे, बड़ा बेटा था युधिष्ठिर। किसे राजा बनाया जाए, यही तो कन्फ्लिक्ट था। ठीक है, क्योंकि पांडु राजा था और पांडु का बड़ा बेटा युधिष्ठिर होता था, परंतु पांडु को क्यों बनाया गया था? क्योंकि धृतराष्ट्र अयोग्य था। और अब जब धृतराष्ट्र का पुत्र सुयोग्य है तो वो दोनों के बीच कन्फ्लिक्ट होता है कि कौन बनेगा राजा। कहता है ज्यादातर राजवंश पितृ पितृवंशिकता का ही अनुसरण करते थे। कभी पुत्र न होने पर भाई या संबंधी रिलेटिव्स को उत्तराधिकारी बनाया जाता था। विशिष्ट परिस्थिति, परिस्थितियों में स्त्रियां, जैसे कि आपने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, प्रभावती गुप्त भी सत्ता का उपभोग करती थी। प्रभावती गुप्त पढ़ा था आपने पिछले चैप्टर में, याद होगा आपको। ठीक है, गुप्त साम्राज्य की राजकुमारी और वाकाटक साम्राज्य की महारानी। कहता है the rich man and Brahmin also followed patrilism patrility. धनी वर्ग के पुरुष और ब्राह्मण भी पितृवंशिकता का अनुसरण करते थे। ऋग्वेद के मंत्रों से भी इस प्रथा का पता चलता है कि पुत्र का क्या महत्व है। ठीक है, आपकी किताब में एक दिया भी हुआ है, प्रोड्यूसिंग फाइन सन्स, उत्तम पुत्रों का प्रजनन, या ऋग्वेद से एक मंत्र का अंश है। ठीक है, लगभग 1000 ईस्वी पहले इसमें जोड़ा गया था। आज भी विवाह संस्कार के दौरान पुरोहितों द्वारा ये मंत्र पढ़ा जाता है। ठीक है, कहता है मैं इसे यहाँ से मुक्त कराता हूँ किंतु वहां से नहीं। मैंने इसे वहां मजबूती से स्थापित किया है जिससे इंद्र के अनुग्रह से इसके उत्तम पुत्र हो और पति के प्रेम का सौभाग्य इसे प्राप्त हो। तो यहाँ क्या मतलब है? इस घर से, यानी कि पिता के घर से, और वहां मतलब पति के घर से। ठीक है, तो इसमें भी मैंने कहा उत्तम पुत्रों की बात की गई है कि पुत्र ही वास्तव में जरूरी थे। विवाह के प्रकार, टाइप्स ऑफ मैरिजेस। अब हम पढ़ते हैं विवाह के प्रकार।
ठीक है, कहता है polyandry practice, a women having several husbands, यानी बहुपति विवाह प्रथा, एक स्त्री के एक से अधिक पति होने की पद्धति। जैसे कि द्रौपदी को आप जानते हैं, पांचाली कहते हैं ना, पांच पति थे जिनके। कहता है बहुपत्नी विवाह, एक पुरुष के एक से अधिक पत्नियां। जैसे अच्छा ये जो थे पांडु, पांडु की दो पत्नियां थी, एक थी कुंती, एक थी कौन थी, नकुल और सहदेव की माँ माधवी। कहता है इसे कहते हैं बहुपत्नी प्रथा। एक है एक्सोगैमी यानी बहिर्विवाह, अपने गोत्र से बाहर विवाह, जो आज भी हिंदू धर्म में फॉलो किया जाता है, अपने गोत्र से बाहर ही विवाह माना जाता है, अंतर्विवाह को मान्यता नहीं दी जाती है। ठीक है, एक ही समूह या गोत्र या कुल या जाति में विवाह नहीं माना जाता है। विवाह के नियम, रूल्स ऑफ मैरिज। कहता है पितृवंशीय समाज में वंश को आगे बढ़ाने के लिए पुत्र महत्वपूर्ण था, पुत्रियों को अलग तरह से देखा जाता था। पैतृक संसाधनों पर पुत्रियों का कोई अधिकार नहीं था। कन्यादान अर्थात विवाह में कन्या की भेंट को पिता का महत्वपूर्ण धार्मिक कर्तव्य माना जाता था कि पिता अगर कन्यादान किए बिना चला गया तो उसकी आत्मा को मुक्ति भी नहीं मिलेगी। कन्यादान करना तो पिता के लिए अति आवश्यक है। देखिए ये कन्यादान का एक चित्र भी है, आज के समाज में आपने सबने देखा ही है। कहता है न्यू सिटीज वर बिल्ट, नए नगरों का निर्माण हुआ। क्रय विक्रय के लिए लोग नगरों में आने जाने लगे। अब लोग एक जगह से बाहर सामान खरीदने और बेचने के लिए आने लगे। तो क्या हुआ, लोग बाहर आए तो उनके साथ में आचार विचारों का भी आपस में आदान प्रदान हुआ। तो इससे जो प्रारंभिक पुराने विचार और विश्वास थे उनके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा। ठीक है, जो अंधविश्वास रूढ़िवादिता होती है उनके ऊपर क्या लगा, क्वेश्चन मार्क। तो इसके जवाब में ब्राह्मणों ने क्या किया, एक विस्तृत आचार संहिताएं बनाई। आचार संहिताएं मतलब एक नियमावली, एक कानून की किताब की इसका पालन सभी को करना जरूरी है। ठीक है, इन आचार संहिताओं का संकलन 500 बीसी में धर्मसूत्र और धर्मशास्त्र नामक संस्कृत ग्रंथों में किया गया। कब किया गया? 500 ईसा पूर्व में। किस नाम से? धर्मसूत्र व धर्मशास्त्र। इन सब में सबसे महत्वपूर्ण थी मनुस्मृति। सबसे इंपॉर्टेंट कौन सी है? मनुस्मृति। और इसका संकलन कब हुआ? लगभग 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी के बीच में। ठीक है, धर्मसूत्र और मनुस्मृति मैंने कहा सबसे मुख्य है। अब हम पढ़ते हैं धर्मशास्त्र में 8 प्रकार के विवाह की पद्धति बताई गई है। ठीक है, तो ये मनुस्मृति के द्वारा, मनुस्मृति में, मनुस्मृति में इनका उल्लेख है। पहला जैसे ब्रह्म विवाह, ब्रह्म विवाह जो कि आज के समय में आप देखते हैं, जिसे अरेंज मैरिज कहते हैं। माँ बाप जिसके लिए एक वर चुनते हैं और उसको वेद, वेदज्ञ वर को दान दिया जाता है। पति पिता ने स्वयं आमंत्रित जिसे किया होता है। बहुमूल्य वस्त्रों, कन्या का दान और अलंकार, मतलब आपको बहुमूल्य वस्त्रों के साथ जब लड़की को गिफ्ट किया जाता है लड़के के पास पिता द्वारा जिसको आमंत्रित किया गया हो। मैंने कहा for example today's arrange marriage.
देव मैरिज, ठीक है, देव विवाह कहता है donating to your girl as the value of some service work, किसी सेवा काम के बदले में अपनी बेटी को दान में दे देना। ओके, धार्मिक अनुष्ठान के लिए अपनी बेटी दान में दे देते थे, तो वो देव विवाह कहलाता था किसी भी ऋषि को, ठीक है। इस तरह आर्ष विवाह, कन्या पक्ष वालों को कन्या का मूल्य देकर, सामान्यतः गौदान करके कन्या से विवाह कर लेना आर्ष विवाह कहलाता है। चौथा आता है प्रजापत्य विवाह, कन्या की सहमति के बिना उसका विवाह अभिजात्य वर्ग के वर से कर देना। लड़की राजी नहीं है पर पिता ने उसको एक कुलीन परिवार में, एक राजसी परिवार में दे दिया, ओके, एरिस्टोक्रेट क्लास में उसको दे दिया, तो ये होता है प्रजापत्य विवाह। असुर विवाह, कन्या को खरीद कर, ठीक है, आर्थिक रूप से विवाह कर लेना असुर विवाह कहलाता है। गंधर्व विवाह, परिवार वालों की सहमति के बिना वर और कन्या का बिना किसी रीति रिवाज के आपस में विवाह कर लेना गंधर्व विवाह कहलाता है। For example today's love marriage, आजकल के दिनों में जो प्रेम विवाह होता है वो गंधर्व विवाह का ही उदाहरण है। राक्षस विवाह, कन्या की सहमति के बिना उसका अपहरण करके जबरदस्ती विवाह कर लेना राक्षस विवाह कहलाता है, ठीक है। पैशाच विवाह, पैशाच विवाह क्या है? कन्या की मदहोशी, जब उसे होश नहीं है, गहन निद्रा में है या मानसिक दुर्बलता है, और इसका फायदा उठाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बना लिया जाए और उसके बाद उसे विवाह किया जाए, इसे पैशाच विवाह कहते हैं। तो हमने कहा आठ प्रकार के विवाह हैं। आपकी किताब में जो दिए गए हैं मेन पहला, चौथा, पांचवा और छठा, यही चार विवाह के बारे में बताया गया है, ठीक है। वैसे विवाह के आठ प्रकार हैं, आपकी किताब में ये चार बताए गए हैं, आपको ये चार पढ़ने हैं, पहला, चौथा, पांचवा और छठा। ओके, चलिए कहते हैं विवाह के पहले चार प्रकार उत्तम माने जाते हैं और अंतिम चार प्रकार निंदनीय। अंतिम चार प्रकार को निंदनीय बताया गया, कंडेम किया गया है। टॉपिक है द गोत्रा ऑफ विमेन, स्त्री का गोत्र। According to Brahmanical practice since about thousand BC, people, especially Brahmins, were classified as gotras. ब्राह्मण पद्धति के अनुसार लगभग 1000 ईसा पूर्व के बाद से लोगों के, लोगों को, खासतौर से ब्राह्मणों को गोत्र में बांट दिया गया। प्रत्येक गोत्र क्या था? एक ऋषि के नाम पर था और उस गोत्र का जो सदस्य होगा उसे उस ऋषि का वंशज, वंशज माना जाता था। गोत्र के दो नियम महत्वपूर्ण थे, क्योंकि विवाह के बाद स्त्रियों का, स्त्रियों को पिता का बदले पति का गोत्र यूज करना है, ठीक है ना। आज भी जैसे आप सरनेम देखते हैं ना गोत्र, तो सरनेम चेंज करती है। आजकल के ज़माने में तो कुछ लड़कियां खैर नहीं भी करती हैं, पर क्या था, गोत्र को शादी के बाद लड़की को पिता का गोत्र छोड़ करके पति का गोत्र अपनाना था और गोत्र के सदस्य आपस में विवाह नहीं कर सकते थे, सगोत्र में विवाह नहीं हो सकता था, बहिर्विवाह को ही मान्यता थी, अंतर्विवाह को मान्यता नहीं थी।
कहता है सामान्यतः इन नियमों का पालन किया जाता। जनरली ये सब जो है फॉलो किए जाते थे, पर कुछ इसके एक्सेप्शंस भी थे। Western India and part of the Deccan were ruled by the Satavahana kings. ठीक है, based on their inscriptions historians spread a blueprint for their family ties and matrimonial relationship. इनके अभिलेखों के आधार पर इतिहासकारों ने इनके पारिवारिक और वैवाहिक रिश्तों का खाका तैयार किया है। सातवाहन एम्पायर, देखिए दक्कन के भारत, दक्कन भारत की तरफ सातवाहन एम्पायर आपको इस नक्शे में दिखाया भी गया है, कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है, ठीक है ना। ये सातवाहन साम्राज्य, कोई तकलीफ देख सकते हैं आप सभी, ठीक है। देखिए सातवाहन साम्राज्य, इसमें भी आपको दिखाई दे रहा है सातवाहन साम्राज्य। बोलिए ओके, ये सातवाहन साम्राज्य इसमें यहाँ पर है, ओके। सातवाहन साम्राज्यों में बहुपत्नी प्रथा का प्रचलन था, एक राजा की कई पत्नियां। ये एक आपकी किताब में चित्र दिखाया भी गया। एक गुफा, जिन्हें की गुफाओं को बौद्ध साधुओं को गिफ्ट किया जाता था, उस गुफा में एक सातवाहन राजा अपनी कई पत्नियों के साथ। कहता है सातवाहन राजाओं में बहुपत्नी प्रथा का प्रचलन था। इन राजाओं की पत्नी विवाह के बाद भी पिता का गोत्र लगाती थी। देखो एक्सेप्शंस हैं, मैंने कहा था शादी के बाद पिता का गोत्र छोड़कर पति का गोत्र यूज करना होता था, तो ये एक्सेप्शन है सातवाहन वाले, ठीक है। कुछ रानियों का एक ही गोत्र था, सेम गोत्रा मतलब, ठीक है, जो ब्राह्मणीय शास्त्रों में मैंने कहा इसके खिलाफ था। सातवाहन राजा अपनी माँ के नाम से भी जाने जाते थे, मैंने कहा अपने नाम के साथ माँ का नाम यूज कर रहे हैं, ओके, जबकि यह पितृवंशीय राजवंश था, राजा तो पिता का पुत्र ही बन रहा है। कहता है क्या माताएं महत्वपूर्ण थी? सातवाहन राजाओं को उनके मातृ नाम से चिन्हित किया जाता था, अपनी माँ के नाम के साथ उनका नाम था। तो कहता है इसे लगता तो है कि माताएं महत्वपूर्ण थी, पर सिंहासन का उत्तराधिकार तो पिता का ही मिलता था, पिता पितृवंश ही था, पुत्र पिता का पुत्र पिता का पुत्र, तो फिर माता ही महत्वपूर्ण थी, इतना हम कह नहीं सकते, क्वेश्चन मार्क फिर लग गया है, ठीक है। अभिलेखों से देखो सातवाहन राजाओं के नाम मिल रहे हैं, तो कहता है इनमें आप देख सकते हैं, इनमें इनकी माता का नाम साथ में दिखाई दे रहा है। राजा वासिती पुत्र श्री पुलुमाई, वासिती पुत्र मतलब वसिती का पुत्र, राजा गौतमी पुत्र, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये जो वासिथी पुत्र, गौतमी पुत्र, माधुरी पुत्र, ठीक है, ये क्या है, महिला नाम है, फीमेल नेम है गौतमी वासिथी। तो इससे हम कह सकते हैं ये गौतमी का पुत्र या वासिथी का पुत्र, तो इसका मतलब ये माँ का नाम यूज कर रहे थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एक तरफ माँ गांधारी, माता इंपॉर्टेंट थी पूछ रहा है, तो कह रहा है एक तरफ माँ गांधारी है जो अपने पुत्र से युद्ध ना करने के लिए रिक्वेस्ट कर रही है, और दूसरी तरफ माँ कुंती है जिसने बिना देखे पांचों भाइयों को द्रौपदी को आपस में बांट लेने को कह दिया। देखो दो माओं की बातें बता रहा है। एक तरफ तो माँ गांधारी है जिसने अपने पुत्र को कहा कि बेटा प्लीज युद्ध मत करो, आपकी किताब में दिया भी हुआ है ये मदर्स एडवाइस, माता की सलाह। MAHABHARATA में उल्लेख मिलता है कि जब कौरवों और पांडवों के बीच युद्ध अवश्यंभावी हो गया, कंपलसरी हो गया, अब तो हो गई होगा, तो गांधारी ने क्या किया, अपने सबसे बड़े बेटे के पास गई दुर्योधन से और उससे विनती करती है, शांति की संधि करके तुम अपने पिता मेरे तथा अपने शुभेच्छुकों का सम्मान करोगे, कि शांति की संधि करो और मेरी जो इच्छाएं हैं, तुम्हारे जो बड़ों की इच्छाएं हैं, उनका सम्मान करो। विवेकी पुरुष जो अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखता है वह अपने राज्य की रखवाली करता है। जो विवेकी आदमी होता है वो अपने राज्य की रखवाली करता है, अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रखे। तो गुस्सा छोड़ो, शांति और संधि करो। लालच और क्रोध आदमी को लाभ से दूर खदेड़ कर ले जाता है। लालच और क्रोध कहाँ ले जाता है इंसान को? प्रॉफिट से तो दूर ले जाता है। ठीक है, इन दोनों शत्रुओं को पराजित कर राजा समस्त पृथ्वी को जीत सकता है। किन दोनों को? लालच और क्रोध। तो कहता है हे पुत्र, तुम विवेकी और वीर पांडवों के साथ सानंद इस पृथ्वी का भोग करोगे। युद्ध में कुछ भी शुभ नहीं होता, न धर्म और अर्थ की प्राप्ति होती है, न ही प्रसन्नता की। युद्ध के अंत में सफलता मिले यह भी जरूरी नहीं है। अपने मन को युद्ध में लिप्त मत करो, युद्ध में मत लगाओ अपने मन को। दुर्योधन ने माँ की सलाह नहीं मानी, वो युद्ध में लड़ा और हार गया और मारा भी गया। तो मैंने कहा दो माँ है, एक तरफ माँ गांधारी जो पुत्र से विनती कर रही है युद्ध ना लड़ने की, और दूसरी तरफ माँ कुंती जिसने बिना देखे पांचों भाइयों को कह दिया द्रौपदी को बांट लो। कहते हैं ना पुत्र जाते हैं कि माँ देखो आज हम क्या लाए, माँ कहती बेटा जो भी लाए हो पांचों भाई आपस में बांट लो। माँ को लगता है आज कोई भिक्षा लाए हैं, और उन पुत्रों ने बिना सोचे उस जो वधु को लाए थे द्रौपदी को पांचों ने आपस में बांट लिया। MAHABHARATA में आपने देखा है पांचाली। एक तरफ हम कह सकते हैं कि पांडव जैसे पुत्र थे जो माता की आज्ञा मानते थे, परंतु दूसरी तरफ दुर्योधन जैसे पुत्र भी थे जिसने माँ की विनती को भी नहीं माना। ठीक है ना। तो आइए, ये हमारा यहाँ पे चैप्टर हमारा पूरा होता है। अब कुछ हमारे वन मार्क्स वाले क्वेश्चन हैं, आप देखिए। कहता है गोत्र का आधार क्या था, what was the basis of gotra. बताइए, मदर्स नेम, फादर्स नेम या नेम ऑफ वैदिक सीर, किसी वैदिक ऋषि का नाम या राज्य का नाम। आप इन सबके जवाब मुझे कमेंट्स में बताएंगे। ठीक है। कहता है सबसे महत्वपूर्ण धर्मसूत्र या धर्मशास्त्र कौन सा है? मनुस्मृति, ऋग्वेद, MAHABHARATA या इनमें से कोई नहीं। इन सबके जवाब हम पीछे अगर वीडियो को देखेंगे तो हमें अच्छी तरह आ चुके हैं। अगर आपने ध्यान से वीडियो देखा है तो आपको सभी के जवाब आ चुके हैं। ठीक है, अगर नहीं अभी भी ध्यान दिया तो पीछे एक बार वीडियो को दोबारा देखना, आप सभी के जवाब दे पाएंगे। कहता है in the terms of women the important religious duty of the father was, क्या है सबसे इंपॉर्टेंट ड्यूटी फादर की? एंडोगैमी, कन्यादान, giving property rights, all of the above. MAHABHARATA के युद्ध में विजयी हुए कौन विजयी हुए? पांडव, कौरव, सातवाहन या मौर्य? ठीक है, कौन विजयी हुए आप इसे बता सकते हैं? ये मौर्य है।
प्राचीन काल में अधिकतर राजवंश निम्न प्रणाली का अनुसरण करते थे। अधिकतर राजवंश कौन सी प्रणाली का अनुसरण करते थे? मातृवंशिकता, पितृवंशिकता, भ्रातृवंशिकता, बहुपत्नी प्रथा। ओके, कहता critical version of Mahabharata was prepared under whose leadership. MAHABHARATA का जो क्रिटिकल वर्जन समालोचना समालोचनात्मक संस्करण तैयार किया गया किसके नेतृत्व में किया गया? दयाराम साहनी, भाट सारथी, वी एस सुकथंकर या महर्षि वेदव्यास? किसके द्वारा MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण तैयार किया गया? MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण कितने पेज में प्रकाशित किया गया? ठीक है, MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण तैयार करने में विद्वानों को कितने वर्ष लगे? पांडव और कौरव किस वंश से संबंधित थे? ठीक है, किस वंश के राजा अपने नाम के साथ माता का नाम जोड़ते थे? बताइए आप मुझे इन सबके आंसर। ओके, दुर्योधन की मां का नाम क्या था? MAHABHARATA का समालोचनात्मक संस्करण तैयार करने का कार्य किस वर्ष शुरू हुआ? In which year the work of preparing a critical version of MAHABHARATA started? और what was the ancient name of MAHABHARATA? MAHABHARATA का प्राचीन नाम क्या था? ठीक है, आप, आप इनके सबके करिए के लाइएगा, आप इनके कमेंट्स में मुझे आंसर बताइएगा और जल्दी ही पार्ट टू लेकर इसका हम आते हैं। आज के लिए इतना ही, सभी को नमस्कार और उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। और पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे अपने साथ के सभी ट्वेल्थ के बच्चों को भी फॉरवर्ड करें। ओके, नमस्कार दोस्तों।